हमारे देश के अलग-अलग प्रांतों से आये आर्मी के वो जाबास सिपाही जो हमारी देश की अखंडता और सुतंतरता को बनाये रखने हेतु अपने प्राणों की परवाह किये बिना कठिन हालात में देश की सीमाव की रक्षा करते हैं। आज गणतंत्र दिवस के उपलक्ष में हमारे मानिनीय राष्ट्रपती युद्ध में वीर्ता की मिसाल कायम करने वाले सिपाईयों को परमवीर चक्र से सम्मानित करें। ये हमारे राज्य के लिए फक्र का विशह है कि हमारे मिट्टी में जन्में एक नौजवान ऑफिसर बंटी को परमवीर चक्र से नवाजा गया। गुड़ मॉनिंग साथ। सर। क्या हुआ। सर आप अंदर नहीं जा सकते हैं। किसका ओडर है। मेरा फैट्टरी को ताला मार दिया है। पहले से काफी लेबर प्रॉब्लम्स हैं। कोई फसाद खड़ा नहीं हो। इसलिए लेबर अंदर अलाउड नहीं है। आप चेफ सिक्यॉर्टी ओफिसर हैं। इसलिए आप जा सकते हैं। अरे ये क्या बात हुई। लेबर प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए मेले साब ने हमें यहां बुलवाया है। और आप इन्हें रोक रहे हैं। इन्हें रोकने की ओडर्स उपर से आएं। आपको अक्यले जाना होगा। पाधाएं आती हैं तो आएं। घिर प्रलय की घोर खटाएं। पाव तले अंगारें। सिर पर पर से जवाना हैं। वाव वाव। वाव नीचे क्या कर रहें। उपर आजाएं ना। नमस्कार मिलिटरी माध हो रहा। नमस्कार। अजीब बात। आप रिटायर हो चुके पर मिलिटरी आपको छोड़ने को तयार नहीं। आपके नाम के साथ मिलिटरी जुड़ गई। आपके नाम के साथ भी तो M.L.A. जुड़ गया। लगतार तीन बार से तो आप ही जीत रहें। वाव। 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 मंत्रियों के साथ नाता जोड़ो पेट्रोल पम के लाइसेंस लो या एक दो फैक्टरीज के परमिशन ले लो थोड़ा पैसा बना और सुक से जीओ मुझे बड़ी खोशी होगी। तीस साल पहले सरकार ने पब्लिक सेक्टर के तहत फैक्टरी शुरू की थी इस से ना सिर्फ दो हजार मजदूरों के परिवार का पेट भरता था बलकि उसके साथ साथ गन्य की खेती करने वाले हजारों किसानों के घर के चूले भी जलते थे लेकिन लोगों को वरेब देकर तुमने इसे घाटे में लाकर बंद करवा दिया और अब अपने ससूर अगरिकल्चर मंतरी की मदद लेकर इसे कोड़ियों के दाव हासिल करता चाहते हो इसे आपको क्या दिक्कत है ना तुम मजदूर हो ना ही उनकी यूनियन के लीडर हो ना तुम किसान हो ना ही कोई पोलिटिशन हो तो इन बेकार के पच्छडों में क्यों खाव खाव पड़ रहे हो बरफीले पहाडों पर एक जवान अपनी जान को जोखिम में डालता है किसलिए ताकि सरहत पर दुश्वन हमारी धरती मा के सिने पर पाव ना रख सके तो देश के अंदर के दुश्वन को अपने देश के लोगों को कैसे लूटने दूँगा तुमारे खिलाब सारे सुबूते कठा कर लिया है मैंने कल सुबह तक वो फाइल सेंटर मिनिस्टर के हाथों में होगी अभी क्या कहा था तुमने मैं इन पच्णों में क्यों पढ़ रहा हूँ मैंने मिलिटरी से रेटार्मेंट लिया है युद्ध से नहीं लिया है जंग लड़ना मेरी खून के फितरत में है एक बार जो सिपाही बन जाए वो मरते दन तक सिपाही ही रहता है जब तक जिन्दा रहूँगा तो मैं फैक्टरी हासिल नहीं करने दूँगा तथास्त तेरी मृत्यों निश्चित है पूरे दुनिया अपने परिवार के साथ मिलकर दीवाली मनाती है लेकिन एक आप हैं जो अपनी बेटे को बॉर्डर पर भेज कर खुश होते हैं कहते हैं कि फॉर्जी का वमेशन बॉर्डर पर होना चाहिए अब वो देश की रखवाली कर रहा है इस बात पर आप कितना गर्भ महसूस करते हैं लेकिन उसके बिना दीवाली सून ही है मिठाई खाने का भी मन नहीं करता अपनी अंधी बेटी की बिलकुर परवानी आपको पापा क्या है बेटी ये क्या मैं आपसे बात किय जा रही हूँ और आप जवाब तक नहीं दे रहे क्या कर रहे हैं आप तुम्हारे भाई को चिठी लिख रहा हूँ मेरा भी प्रणाम कहीगा और उनसे पूछीगा मैंने जो अचार भिजवाए थे वो खा या नहीं सुन रहे हैं ना पूछ लूँगा ओ कितना शोर हो रहा मेरे कार के परदे भच जाएंगे अपनी जान जोखिम में डालके हम सब लोगों की जान बचाई और परमवी चक्र हासिल किया तुम सच मुछ रियल लाइफ के एक महान ही दोगो ये बता मेरे सीने पर ये मेडल देखकर उनका सीना चोड़ा होगा की नहीं अरे क्या बात कर रहे हो तीस साल की इतनी लंबी सर्विस में उन्हें एक भी मेडल नहीं मिला क्या तुम्हें एक बात पता है आर्मी के तुम यंगस्ट ऑफिसर हो जिसे ये परमवी चक्र मिला ऐसी बात है जो उन्होंने तीस साल में नहीं क्या मैंने तीन साल में किया मैं ग्रेट हूँ बापू ये देखकर शौक लगेगा उन्हें आपके लिए ये टेलीग्राम आया है सर क्या हुआ क्या बात क्या है पिताजी गुजर गए जल्दी काओ आजाओ अरे बंटी आगया बंटी देखना क्या होगे बंटी अंकल ही रहे अंकल ही रहे भाईया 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 ये क्या बाबू आज तक आपको दाड़ी रखना पसंद नहीं था फिर आपने शेव क्यू नहीं की एक जवान को हमेशा टिप टॉप रहना चाहिए, ये बात आपी ने सिखाई थी ना मुझे, फिराज दारी क्यों नहीं बनाई, आजकल आलसी हो गया आप, लग गया, सॉरी हाँ, पिता जी का अंतिम संस्कार इसी जमीन पर करेंगे, सोलजर, अब चल बंटी, कब तक क्या रहेंगे, इन्हें शम्शान ले जाना है, शम्शान नहीं, हम अपनी जमीन पर उनका अंतिम संस्कार करेंगे, आप ये वस्त्र पहन लेगे, किसलिए, श्वेत वस्त्र पहन का करेंगे, तो उनकी आत्मा को शान्ती मिलेगे, आप अपन तब ही उनकी आत्मा को शान्ती मिलेगी, विधी शुरू करिये, रुख जाओ, यहां किसलिए है, यहां समाधी स्थल बनाने आए है, कोई से हाथ नहीं लगाएगा, यह समाधी स्थल मैं खुद अपने हाथों से बनाऊंगा, हर काम में आपको जल्दी रहती है, यादे एक बार किसी ने शिकायत की थी, और आपने मेरी पिटाई कर दी थी, बात में पता चला गल्ती मेरी नहीं है, तो रोने लग गए थे, हम पर ज्यादा सूट करता है, यह जो पूरा इलाका है, वो सोना उगलेगा, यह दो परवत हैं, पांडू वाला परवत, इन दोनों पहाड़ों के उस तरफ, एक लाख एक अड़ गन्ने की खेती है, और इन पहाड़ों के इस तरफ, यह यह पीछे देखिए, एक गवर्मेंट शुगर फैक्टरी है, पूरी तरह सुसच्च है, यहाँ गन्ना पैदा होगा, और गन्ने से पैदा होगी शकर, अरे यह खयाली पुलाव पकाना छोड़ दो, इस परवत से उस परवत के दोनों तरफ, तीस किलो मीटर तक कोई भी सड़क नहीं है, खेती से आने वाले ट्रक्स को साट किलो मीटर चलना पड़ता है, प्रोडक्शन कॉस्ट दुगनी हो जाती है, नफा जाता है टेल लेने, और यही सबसे बड़ी वज़ा है कि फैक्टरी बंद हो गई, बड़े बड़े ताले लटके होएं वहाँ पर, इस फैक्टरी को डिस इंवेस्मेंट स्कीम के तहट मैंने खरीद लिया, कौनसी स्कीम, अरे जेब कत्रे जैसे शहर में अपने अपने अलाके बनाते हैं आजकल हमेले और तुम्हारे पापा जैसे नेता लोग घाटे से बन पड़ी सरकारी फैक्टरी को गोडियों के दाम अगर आपस में बांट लेते हैं, यही है डिस इंवेस्मेंट स्कीम, कुछ भी मत फेंको, पूरे 25 करोण में खरीदा है, और इसके असली कीमत 250 करोण है, इस हिसाब से मुफलियों के दाम पर इसे खरीदा है साब ने, आट किलो मेटर डीजल जलाने के पास फैक्टरी का प् बनाई, इतनी देर क्यों लगी, एक इंजिनेर ने भी यही सवाल उठाया था, अगले दिन उसकी लाज उठायी गई थी, क्या कह रहे हो, साच किलो मेटर के बजाए सिर्फ 5 किलो मेटर का कॉंट्राक्टर को बहुत बड़ा लॉस हो जाता न, उस लॉस से बचने के लिए कॉंट्राक्टर ने इंजिनेर को बली का बक्रा बना दिया, इनके महान ससूर जी, सड़क के अलावा उनकी ट्रांसपोर्ट कमपनी ने गन्ये को फैक्टरी तक पहुंचाने का कॉंट्राक्ट भी हतिया लिया, जैसके मशीन गन्ये से सारा जूस निकाल देती है, ठीक वैस समझ गया, समझ गया, क्या समझा पूछना, जैसे तू बोलेगा नहीं, चल बता, अब ये जमीन जीनने का काम, ये लायर, ये कलेक्टर और ये इंस्पेक्टर मिलके करेंगे, अब क्या घर तक का छोड़ू, चलो नीचे उत्रो, एक कटिंग पिला रामो, बगेर मलाई मार के, रामो, किसी के गलास में बच गई हो, तो वो भी डाल देना, डाल देता हूँ, हाँ, ऐसी रंग भी रंगी शर्ट, तेरी शकल पर सूट नहीं करती, हलो, जड़किया पर्स में माल और सीने पर बाल देखती है, शकल से उन्हें कोई लेना देना नहीं है, अच्छा, पह में और तुम में क्या फरक हुआ, मेरी लेफ्ट आंक से डबल और राइट आंक से आधा दिखता है, तो दोनों मिला करके चार हुआ, सरपंजी यहीं बैठ है, तो बताईए सरपंजी कैसे हैं, बीमार होता तो किसी अस्पताल में पड़ा होता, बिल्कुल, कोई टेंशन हो करें के लिए लोणावला चला गया और कौफी पीने के लिए मेरा रोड आ गया पान खाने पनवेल चला गया और बिर्यानी काने के लिए कल्यान, उसके बाद एक घधे से मिनने के लिए यहा चलांबर मैं सूपर बिगर एक नमबर लगता है ताजा फूल तोड़के लगाई है बालों पर अगर मुझे ये मिल जाए ना ये मेरी बेटी है तेरी डबल आखों से इसकी सुन्दरता तो देख ली तुने अब यहां आकर ये जो कहेगी वो सुनकर तेरे कान के बाल जलकर खाक हो जाएंगे ऐसा क्या रे कंट्रप पांच रुपए क्या फोकट में आते हैं पांच रुपए में तंबाको आता है पान आता है बीडी आती है माचस आती है चॉकलेट आती है लॉली पॉप आती है सुई आता है धागा आता है बिस्केट या चिप्स का पैकेट आता है नहने दोने का साबून आता है सेव या तो आज से पहले मुझे पता ही नहीं था तूम बैटर से दूरी रहो बढ़ाव मैं सुलजा लेगी कोई अपने पिता के साथ इस तरह बात करता है क्या बोल जब मैं बच्पन में आपको डाटती थी तो तब मेरा बेटा मेरा शोना करते थे यह गलती आपको तब सुधारनी चाहिए थी इस उमर में ट्रेंड बदलेंगे ना तो मैं नहीं मानने वाली कंड़क्टर क्यूबे लोगा से पांच-पांच रुपे खटा करके ट्रांसपर कंपनी खरीदने वाला है क्या तुम्हारे पांच रुपे से मैं वीजे कालिया नहीं बन जाहूंगा उनका एक तो दो दिन में हाथ से गई समझो अब जल्दी से कोई आइडिया दो मेरा नाम है अब पुराजया आइडिया जदू ताजा ताजा लाओ तक्षिना आगया जेब खाली करने है देशी ठर रहा है इस चमेली भाई को तुमने क्या समझाया है मैं अकेली तुम सब पे भारी पढ़ जाओंगे या अरे चिकनी चमिले पाउड़े की कशम अभी अभी तो तुम तिरूपती मंदिर से लोट के आई हो आते ही गणपती के मंदिर में चड़ावा चड़ाना है क्या यह भूल गई अईयो वो तो मैं भूली आई जैओ जैओ तिरूपती से लोटने की ठीक बाद मेरी शादी हो जाएगी आपके पुजारी ने मुझसे ऐसा ही कहा था तिरूपती जाने के लिए पापा को पटाने में 6 माईने लग गए थे हाँ अब मेरी शादी करवानी की जिम्मदारी आपके कंधों पर है ठीक है अपने हीरो से शादी नहीं हुई ना तो इस पा नारियल चढ़ाती है लिकिन मैं मैं आपको हर रोज मोदक देती हूँ अरे आप अपने कान क्यों बद कर रहे पपा इस लड़की की आवाज सुनकर मेरे कान पग गए मेरे चढ़ावे के लड़ू का सेवन तो तू करता है इतनी गर्मी में नारियल का पानी भी तू पी जा है जो किसे कहते है मैं अभी बताती हूं तुल्हा बचा बच्चे देदी आपा हीरो लोटाया मेरा हीरो लोटाया मेरा हीरो लोटाया बंटी लोटाया बंटी लोटाया बंटी वो बंटी सुवे सुवे क्यों शोर मचा रहे हो सौने लोटाया उड़ गया अरे पानी मत भैं बेटा जोती तुम्हारा भाई अब तक सो रहा है या उठ गया भाईया वो तो कबके उठ गया जोती वो कुम करन उठ गया है या मैं जाओ उसे उठाने पापा पापा क्या हुआ बेटा मैं सबने में एक राक्सिस आया मैं सोने पारा मुझे बहुत डर लग रहा है अरे मिलिटरी वाले का बेटा होका धरता है सोजा सोजा प्यारे बंठी आज युद्ध में भारत की जीत हुई मैं नहीं लेकिन तुम तो सरद पर हो बहुत गर्व की बात है बॉर्डर पर तुमने मौत का तांडो देखा है मौत का डर सबको सताता है डर फर्स को निभाने से रोकता है जिस दिन डर पे विजह पालोगे हर युद्ध जीतोगे मौत पे विजह पाने का मतलब लंबी उमर जीना नहीं होता बलकि हस्ते हुए हर दिन मौत को एक नई चुनोती देना होता है चाहे कोई भी परस्तिती हो कभी हिम्मत मत हारना चेहरे की मुश्कान कभी मत खोना हस्त हुए तुम बहुत अच्छे लगते हो तुम्हारी बेहन की जिम्मेदारी अब तुम पर है तुम्हारा पापा पापा कहा है मेरा हीरो तुम्हारी चमेली आ गए मेरा डैशिंग हीरो बंटी कहा है बंटिया मेरी ननन्त कहा है मेरा पती परमेश्वर उसको बुलाओ मैं आ गई हूँ जियोदी आखरी बार जब मैं उनसे मिली थी वो तो बिल्कुल ठीक थे थे ना फिर यह कैसे हो गया हार्ट अटैक क्या कहा हार्ट अटैक इतने फिटा अग्मी को हार्ट अटैक कैसे हो सकता है इस गाव में एक सेक वालतू स्टूपड लोग भारे पड़े उनके बजाय भगवान ने एन क्यों बुलाया वो गधा सरपंच आइडियास का सेल्समेन अप्पू राजा नहीं तो पाखंडी पंड़ को यहां टैक आ जाता अपने बेटे की शादी के बना कैसे चले गए है यह तो चमिली है अब यता को ऐसी ही रोती है तू अपना हुलिया तो देख सर पे गुलदस्ता हुगाने की आदत गई नहीं तेरी कितनी जिद्धी थी बच्पन में लॉलीपॉप चूसती थी किसी को नहीं देती थी कितना आसू टपकाती है मैं टपका रहा हूँ ए काई को रोती है पापा ने हसने को का है फिर यह धारा काई को यह आसू बहुत ही कीमती है एक आसू एक करोड रुबेगा है इन्हें जमीन पर गिरने मत दो वरना हम सब दुखी हो जाएंगे अगर तुम इसी तरह रोती रह जमीन पर रहे है बड़े कत्दू की तरह गोल मटोल या चोटी भिंडी की तरह सलिम ट्रेम को कि मैं इन से न आ राग मैं इसकी शादी का जिम्मात तो ठीक है लेकिन मेरे बारे में तुम्हारे सपने में कुछ भी निकाहायन होने तो सपना कौनसा सपना कि तुम मुझसे श से शादी हो किसी बंदर्या से नहीं बिल्कुल करेक बोला तुमने मैं लड़की नहीं हूँ मैं तो एक औरत हूँ एक भरपूर हसीन औरत एक जलती चिंगारी जवानी के शोले बढ़का दूगी एक हसीन सपना मेरे पास आजाओ तुम्हारी जवानी की भूख मिटा दूगी पगला गई हो का हारा रंग देना यलो डिजाइन तो मस्त यार पीछे पीछे पीछो बैना ने क्या मस्त डिजाइन बनाया यार स्प्राइज मिलेगा इतने अच्छी नहीं बनी ना आरे जोती यह तो वर्ल्ड क्लास डिजाइन है इसके साथ सेलफी तो बनती है मोबाईल है क्या अरे बचू बचाओ और बचाओ हेलो यह यह बया बया यह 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 बया यह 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 जिल्दी बना लंगूर लंगूर कहीं का तुछी ना ए चिडिया गर की चिंपानजी मैं ही हूँ डिंड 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 रंगोली बनाएगी या नहीं नहीं बनाओंगी रंगोली बनाएगी या नहीं बनाएगी आइसेड नो बोल पी-फॉर-फॉर-फंचर चलो स्पेलिंग बलो अपने घर के सर्वेंट से अपना हाथ जगनात मर्दों का रूल होता है तो अपने हाथ का कमाल दिखाओ नो रुख जाओ रुख गया मैं बनाती हूँ कमर जुका और शिरू हो जा समलकर समलकर बैठ जा कलस देना इस तरह लड़की को कोई देखता है आज के लिए इतना काफी है अपने चाबी उठाओ और यहां से चलती बनो ऐसे ना मुझे तुम देखो सीने से लगा लूँगा चल निकल है इडियाट जानू कहकर बुलाओ ना बेबी हे गुलाबी लंगुल मुझसे उलजने का नतीज़त देख लिया न अभी बताता हूँ विग्डेल शेर्नी एक दिन तुझे अपने ताल पे नचाओंगा आपका शुपचिन तक होने के नाते आपको बस यही सला दूँगा इस सडक के लिए अपना पैसा जाया क्यों कर र यह तूफान आ गया ए अंजली बता के नहीं जा सकती थी जलबता कहा गई थी मैं कहीं भी जाओं तुम्हें उससे क्या मतलब मुझसे इज़्जत से बात कर मैं तुझे बढ़ाओं भाईया इसे आप अच्छे से समझाईए एक फटकार में बात समझ नहीं आती इसे घोड हूँ या फिर गधा बिल्कुल गधा ही है ऐसा अंजली ने कहा वहाँ देखो हमारो साब आगे आई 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 आजा तो तुमने सड़क के लिए सारे खेट खरीद लिया है ना सारे खेट खरीद लिया है सिवाए इस पांच एकड़ जमीन के अरे क्यों हाट तो नाम जाएंगे सिधे कटर में थोड़ा और पैसा देखे जमीन खरीद लो ना भईया फाइदा नहीं है उसने इंकार कर दिया है आखिर है को और वो वह स्वर्गी फौजी माधा राव का बेटा है क्या का स्वर्गी है मतलब वो नहीं रहे है माधा राव तो हमारे पार राव के बेटे को जाकर मुझे सांत्व ना देनी चाहिए है हीरो हो हीरो अरे नमस्ते अमेले साप पूरे गाउं के एरो कैसे हो मैं ठीक हूँ आपने तक लिफ कियो कि मुझे बुला लेते आप बैठिये ना अरे कोई बात है कोई बात है चलेगा कमाल कर दिया पूरा जय किसान इनके बिना देश की कल्बना नहीं कर सकते हैं कल ही पता चला हार्ट अटेक से उनका देहान थो गया है बड़े ही नेक इनसान थे वो बहुत ही निर्दय है भगवान अच्छे लोगों को इतनी जल्दी बुला लेते हैं बेटी का विवा नहीं देख पाए बेटी पापा की समाधी बनाई हुई है सेंटिमेंट्स की वही जगा होनी चाहिए जो शट पर लगे सेंट की होती है फोड़ी देर में अपने आप उड़ जाती है वरना प्रॉब्लम आज के जमाने में जानता हूं पर आज भी माही बच्चे को जनम देती है सूरज पूरब से ही जwritten उकता है आज भी मनुष्य मनुष्य ही है और पशु पशु है सरड़ जिसके पास भावनाय नहीं है वह मनुष्य नहीं है सरड़िंगता मैंने अपने पितजी की समाधी उस जगह पर क्यों बनाई है माबाप कितने कश्ट उठा कर अपने बच्चों को पालते पोस्ते ह फिर एक दिन इसी मिट्टी में मिल जाते हैं समाधी स्थल उनके वहां होने का एसास दिलाती है गलती से भी कोई उनकी समाधी पर पैर ना रख दे इसलिए उसे पहाड़ी पर बनाया है ओके, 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 आपके पिताजी के समाधी को डिस्टब ना हो, उसके लिए तारबंदी करके उसके साइड में रोड निकाल लूँगा अब अगर कोई दिक्कत हो तो बताओ देखे, हमारे देश में सरकारे मंदिर मस्जित हटवा देती हैं, समाधी नहीं हटेगी इसकी क्या गैरेंटी नहीं सर, मैं मजबुर हूँ, मुझे माफ कर दीचिए ठीक है, तुमारी इच्छा बंटी, क्या तुम अपनी जमीन उसे बेच रहे हो? चाचा, एक ही बात मुझे कितनी बार समझानी पड़ेगी, मैं किसी को जमीन नहीं बेच रहा हूँ, ये जमीन बिकाओ नहीं है, कम से कम आप लोग तो समझने की कोशिश कीजिए, जहां पिताची की समाधी बनी है, वो जमीन मैं नहीं बेचूंगा बहुत अच्छी बात है, हम ये ही चाहते थे, उदर के सारे केत MLA ने खरीद लिये, मगर जब तक उसे तुमारी जमीन नहीं मिलेगी, ना रोट बनेगी और नहीं उसकी फैक्टरी चालू होगी एक दिन वो फैक्टरी गॉर्मन चलाएगी, तब ही हम मजदूरों के अच्छे दिन आएंगी पेटा आप क्या कह रहे हो चाचा मेरी समझ में नहीं आ रहा है बंटी, आज तक तक तुमारे पिता ही हमारी मदद करते रहे उन्होंने हर अत्याचार के खिलाफ आवाज उठाई मगर आज वो हमारे साथ नहीं है और हमें पूरा यकीन है, भले ही वो जिन्दा नहीं मगर उनके आदर्श हमारे साथ है आज तुमारे पिता और जमीन पर इसलिए है ताकि खुन चूसने वाला आमेले वहार रोड न बना सके वो हमारे भगवान है जमीन हडपनी उसे, ओके, पिता जी की जमीन उसके बाप की जागिर है क्या वो आम कितना बड़ा और मोटा है ना आज से तोड़े कैसे बहुत ही आसान है जै तब केश्वर महराज कहो अपने आप ही गिर जाएगा वाव आम अपने आप गिर गया काश वो वाला भी गिर जाए वाव काश वो वाला भी गिर जाए मुझे ये वाला चाहिए ये वाला भी ये तो अनर्थ है घोरम घोर अनर्थ है पापों का बाप है आमों का कतलियाम क्यों कर रही है छोड़ी हम चाहिए जो करें तुम्हें क्या मतलब समझा इस पेड़ को देख उसे छोड़े इस पेड़ को देख फैमिली ट्री है धूप में इसने पसीना पहाया भरी बरसात में गीला हुआ और सर्दी में शिकुण गया ये बड़ा है इसलिए खड़ा है मेरे पुरुवाज इसकी जड़े हैं मेरे अंकल्स इनकी शाखाए हैं और ये सारी पत्या अंकल्स की पत्निया है और ये दो आम मेर मेरे काजिन ब्रदर एंड सिस्टर्स हैं जिने तुमने मार दिया है तुम मुझे अपना मेल आइडी दो मैं समझा दूंगा फेस्बूक इंस्टाग्राम वाटसप नमबर दे दो है ओवर स्मार्ट मत बन दो तीन आम तोड़ने से वाटसअप नमबर नहीं दोगी इस पैसे ले लो और हमें छोड़ दो कितने हुए वन हंड्रेड ये रखो एक महंगो का हंड्रेड इतना महंगा आम मैं नहीं दूंगे मकमल सा तन बदन क्या होगा पैसे दो पैसे दो या ओके बाबा आप किस लिया ही छोटी मालकिन मैं खुदी घराम पोच्वाँ देता हां मालकिन मालकिन आप इतनी हैराम क्यों है ये तुम्हारा बागा यू मजा कर रही है ये बगीचा ये सारे पेड़ आपी की तो है मानना पड़ेगा अंजली वो लड़का तो जीनियस निकला तुझे तेरे ही आम बेच दीए झाला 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 tienes झाला झाला requiresा है क्या नॉटक किया रे इधर फैंसी ड्रेस चल रहा है बेटा इजट से बात करो हम तुम्हारे बुजुर्ग है इजच्चे ये तुझे इजच्चे ये तुझे शकल देखी है ए तू क्या घूर रहे मैटर क्या है तुमसे रिष्टे की बात करने आये हैं उमर देखी है शाद करेगी है ये मूँ और मुंकी दाल तथास तू आई शुमान भव तेरा कल्यान हो हमारे गाव की कन्या सभाग्यवती चिकनी चमेली से तम्हारा होने चाहा रहा है एक रंपाट दूगा ना सारे रिष्टे भूल जाएगा तू यूरे बंटी तेरी उमर निगली जा रही है है ना सारे कुवारे लड़के घर के अंदर चुप जाते हैं इसकी अदाओं में एक अलग सी कशिश है कशिश नहीं पटाने की कोशिश है हमारे चिकनी चमेली की आदा एक नंबर है सबसे फालतू और बकवास इसे देखकर उल्टी होती है संभाल की बात कीजे बेटा उमर पीबी प्यारे बच्चे हमें डिस्टप करेंगे चलो कोप्चे में चलते हैं अरे वाद जल्दी मानदी अंदर चलें अंदर चलें इसे लुक्स क्यों देर रहे हो क्या है क्या देख रहे हो क्या है हीरो अचानक क्या हो गया देखने का तरीका क्यों बदल गया तुम्हारा तरीका नहीं बदला है मूर बदला है मतलब प्यार करना है ऐसा क्यों हुआ चलो ना शुरू करो हमारी लड़की से कैसे प्यार कर सकते हो आज अभी मुझे निराश मत करो ऐसा नहीं हो सकते यह पाप है, तो हो जाए, अभी तक हमारी शादी नहीं होई है, एक ना एक दिन तो हमारी शादी होनी ही है, सुनामी आने से पहले प्यार के मौजों पर laws कर लूए, मुझे नहीं करना ब्रेक मत लगा अभी जवानी उच्छाल मार रही थी शादी कर लो और एक बार ऐसी हरकत की तो सुहागरा तुसी वक्त मना लूँगा फिर करोगी चल जा यह तो मानना पड़ेगा मेरे लिए करेक्ट लड़की है थोड़ी देशिये पर विलाईती से स्ट्रॉंग है ना दुनिया में कोई इनसान का जो कणकण में बसे भगवान का इस धर्ती मा का महपत के जजबे का दिल में धदकते प्यार का लिखने वाला कोई नादान होगा सा सब बकवास है क्या दुनिया में कोई ऐसी चीज है जो पैसे से नहीं खरीदी जा सकती साब बिकाओ है बस नोट भेगो दो हजार मजदूरों ने एक साल तक जो भुकमरी से यह उसकी कीमत लगा सकते हो नहीं लगा सकते है खून पसीना बहा कर भी खून के आशू रोकर भी और कहीं से मदद नम मिलने पर लजाने कितने मजदूरों ने आत्मत जाय की है क्या कीमत लगा होगे जैसे किस्मत अफसर नहीं देती वो बगावत पर उतराता है जैसे तुम, मौके का फायदा उठाने वाला जिंदगी के सावे आश भोगता है जैसे मैं मैं तुम्हें एक मौका देता हूँ आश करने का मजदूरों से अपील करो के इस हूख हड़ताल के तमाशे को बंद करके हमारी शर्तों को मान ले ये तमाशा नहीं हम मजदूरों के वजूत की लडाई है वाशन दे रहा है बुड़ा, इसे इनकांटर में मार दू साले सहा, नई फैक्टरी का गाटन करते समय क्या करते हैं नहीं जानते मुरगे या बक्रे की बली चड़ाते हैं इस बार उन्हें बक्षते हैं नर्वली चड़ाते हैं ग्राम प्रदान की तरफ से अतितियों और दर्शकों का हारदिक स्वागत है लगातार चार सालों से हमारे गाउं की हीरो टीम फाइनल्स में पहुंचती आई है करेंगी जो है हीरो टीम का बटी खावरदिका बटी क्यों करेंगे गाउति है आफ जोहां सेक है रहे जोगी सेखुल थोगजी। है भीर कंबस किलेशा उत्राइगे गिक्तरवों kijत्वारम नाजने सेख़र गॉत्षिया प divor में तरोग में方面 inglés Ole कि जिसमाने साहलेे परेफुिंड Crown सुरादी कर दादी काबगडिक, काबगडिक, काबडिक, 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 काबडिक.. नहीं होती, घरा अग। आरे उदर देख उदर A Defence इन लोगमने खांच के ठूगरे भेक दिये, वापस आजा अहाँ, आज आजा शाश तो उरह आज Oh my कबड़ी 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 कबड़ी.. कबड़ी कबड़ी.. कबड़ी कबड़ी.. एह.. Hero team जीर गई.. Hero team number one.. दो.. नहीं कुछ नहीं या.. तेरे तो इदर भी चोट लगी ही.. और इजे नहां पर दूखे है जहाए जोड़ना अरे चलना है अरे चलना है यह जोड़ना देख जलते हैं इनको अ कि अ अ यह सब क्या है दिमाग नहीं है क्या इन गतों से लड़की क्या फाइदा यह क्या इंडिया पकिस्तान का मैच चल रहा है लड़ने का शोख है तो बॉड़न पे जाओ आपस में लड़कर कोई फाइदा नहीं खेल को जंग का मैदान मत बनाओ चलो जाओ बस बहुत हुआ जाओ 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 तुम में से फ कोई भी पीच में नहीं आएगा इन कुत्तों का मैं कीचड में फीचर बदल दूगा आर निकलो हुआ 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 ह कि ईा इसा मुख़ा उड़ा, उटाओ! अजय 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 दिय उड़ा! अजय बीय आई! मुख़ाओाओा! अजय परफ इसा मुख़ा! ऩ़ाओाओा! अजय वाओ! आघग करने शाबाज शाबाज हीरो, ॏ मेरे शेर, रील हीरो हो तुम। तुमने इस मिठ्टी की लाज रख ली। अज तुम्हारी वज़े से इस गाउं का सरूचा हूँ क्या है। लाओ। ये कुछ ज्यादा ही ड्रामा कर रहा है। वाँ, हीरो, वाँ, वाँ। मिट्टी की सुगन, इस धर्ती की मिट्टी की सौंदी खुश्बू। अरे, MLA साब। तेंक्यू। अरे, आज के बाद हमारे गाउं को कभी कम मत आखना। चल जा। कोई भी काम बिना जगडा किये नहीं कर सकते। मेरी कोई गलती नहीं है, जगडा उन्होंने शुरू किया। कितनी बार कहा कि दूसरों के मामले में टांग मत अड़ाय करो। पर तुम सुनते कहो। मैं जुल्म होते हुए नहीं देख सकता। नजाने तुम कब सुधरों के। मैं बिगडाई कब था। बताओ, ऐसा कब तक चलता रहेगा। रोज बार पीट करने मले रावडी की बहन से शादी कौन करेगा। इस अंधी लड़की को सहारा कौन देगा। ऐसे ही चलता ना तो एक दिन बड़ी मुसीबत में फल्चाओगे। अपने अनात बहन को फिर सकता। क्या कहा। तुम अनात हो। मैं हुना तुमारे साथ। मैं तुमारी शादी धुमधाम से करवाऊंगा। पिताजी को दिया हुआ बचन। तुमारा भाई तुमारा ये भाई निभाएगा। तुम अनात नहीं हो। मेरी बहन हो। मैं तुमारे लिए एक राजकोमा डून के लाओंगा। उरे गाओं को तुमारी शादी में भुलाओंगा। मैं सच कह रहा हूं। ए दूलहे राजा, अपनी दूलहन को जरा देख तो ले लड़की तो मुझे पसंद ही है, बस पंडिट जी से मूरत निकल वालो मेरी बहन घर के काम काज में किसी से कम नहीं है अरे घर के सारे काम मैं कर लूँगा, हम पहले शगुन के लेंदेन की बात कर लेते हैं क्या है, एक रस्म तो पूरी हो जाएगी, तुम्हारी को डिवान दे तो बता दो नहीं, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे बस आपकी वो पांच एकर खेती है ना, वो दे दीजिए मंगनी मंगनी की कोई सारत नहीं है, मैं अभी के अभी मंगल सुत्रे पहना देता हूँ, बस जमीन मेरे नाम कर दो अपने दूलहे राजा की स्पीड कमाल की है, सिर्फ जमीन ही तो मांग रहा है, ऐसा ललका दुबारा नहीं मिलेगा वो जमीन मैं नहीं दे सकता, वो मेरे पिताजी की आखरी निशानी है, मैं बहन की शादी कर रहा हूँ, उसे बेच नहीं रहा हूँ, और देज लिना कानून जुर्म है किसलिए? ताक कि वो जमीन एमेले को देदो, नहीं पकड़े हैं, नहीं नहीं रोक्स तुझे अभी जमीन देता हूँ, जमीन चाहिए तुझे, जमीन चाहिए तेरा एमेले मेरी जमीन से, एक चुप की मिटी तक नहीं लिए जा सकता हिंदुस्तानी फॉज का बहुत दुर सिपाई हूँ अपनी समीन दुश्मनों को नहीं देता इस हीरो कास सबसे बड़ा फैन बन गया हूँ मैं मेरे प्लान को चौपट किये जा रहा है बड़े दिनों बाद किसी चाबास से पाला पड़ा है चंटी नहीं इस चमगादर ने प्लान चौपट किया है काम के बजाए काम तमाम करका है इसकी जीब बहुत चलती है काट डालते है जीब ही क्यों इसका तो पूरा का पूरा इंकाउंटर कर देते है यूनियन लीडर की बली चड़ाने के बाद लोग अभी ही तक आसू बहार है उसकी कुरसी पर इस गधे को बिठा दो ये क्या कह रहें आप इस गधे के गले में हमारी लगाम है अगर ये मजदूरों का मसीहा बन गया तो हमारी जिन्देगी थोड़ी मज़ेदार हो जाएगी ए वकील सार समझ गया सर नेता लोग तुम जैसे खोटे सिकों को नाले में प्रवाहित करते हैं ये पहला नेता है जो उनीको लीडर बना रहा है कौनसी फैक्टरी का प्रोड़क्ट है कोन है कोन है कोन है ительभा सिफून आरे आरे कुछ पोलती क्यों नहीं कौन हो तुपारे गबुरुजवान हूँ इसे गबुरुजवान और और अरत का क्या फरक पता होगा तुपकर वे ये काली-काली आखें ये गोरे-गोरे-काल ये गाओ की सबसे होट लड़की है बोलो तो अपनी होटनेस दिखाएं क्या अभी नहीं अगर इसके भाई ने प्रॉपटी नहीं बेची तो फिर इस सुन्दर कन्या को अपनी प्राइविट प्रॉपटी बना लेना क्या रहे पपू जेल से कैसे चुटा बेल बेल को बेल कैसे मिल गई ये भाई बैल नहीं है नारी की इज़त नहीं करेगा तो जिंदगी में बहार प्रॉब्लम फेस करेगा अपना एक उसूल है भे कि अपना कोई उसूल नहीं है क्यों रहे अकेली लड़की को छेड़ता है रेगिंग करनी है पता है रेपिस्ट के साथ भारत के जंता कैसा सुलू करती है आखे बनकर करना बने और आखे राक्षा बंदन वाले भाईयों का तमाचा एक बारों और माराी Łदा को मारा ब्सको मारा ब्सको मासको मारा यह चलपूरल को टो एक शक्तिमा नीदरा उसे बुलाया तू क्यों आया तेरा टनाएगा तबाने का चल अब जा कुप्चे में खड़ाओ जा तेरा इसा बाकी है ना एक लड़की की फिलिंग्स महसूस किया है कभी अच्छा मर्द समझता है खुद को बॉडी दिखा इसे बॉडी कहता है तू जाओ मैं तुम्हारे साथ नहीं कहलता है चीटिंग कर रहे ह मारेगा मुझे मारेगा मार ना इतना दीरे से क्यों मारा बहुत हुआ अपनी छोड़ तो कुछता पार्टी चलो रिंगा रिंगा पोजिशन में खड़े हो जा फिर से यहां एक कदम भी रखा तो सबकी तुम्हारे है नेक्स टाइम आओगे तो समशान में रजिस्ट्रेशन करवा जाना तेरी इस जमीन का क्या हम तेरे घर का और तेरे बाप की समाधी का सर्वनाज कर देंगे तेरे हर चीज़ पे कमजा कर लेंगे यह एक पापी गुंडे का शराप है समझा याद रखना पैक्ट्री में जाडू लगाने वाले को यूनियन लीडल बना दिया गया है हर कुद्टे का दिन आता आज ये सावित हो गया है आपने जो कहा उसमें कुद्टा समझ में आ गया पर बाकी बात का मतलब क्या है मतलब हर कुद्टे का दिन आता है तुम भी तो सरपंज वरे आखिर बात क्या है वेटा एमेले साथ के आदमियों को तुमने मारा क्यों बड़ी मैंने इसकी बेहन का पल्लु की चाया मैंने इसकी बेहन को छेड़ा तुने इसकी बेहन को छेड़ा इसके परिवार के कर्दार है हम अरे ये मेरे लिए भगवान है अरे भगवान से भी बढ़के है मेरे लिए जब मेरे परदादा इस गाओ में आये थे तो पहनने को कपड़ा और रहने को बकान दिया अरे जिस खानदान ने, जिस खानदान ने हमारे खानदान के तन को ढखा, कपड़ा दिया, उसी खानदान की बेटी को तुने छुने की हिमबत की, इसकी बेहन के तन को छुआ तुने, अरे ये वो नड़की है जिसे मैं अपी बेटी बाता हूँ, इसके साथ तुने बच सुल जो भी गुना इन्हों ने किये उसके लिए उसके लिए मैं तुम से घ्षमाच चाहता हूँ का तुम मुझे एक बार माफ नहीं कर सकते पर तुमारे अगे हाथ जोड़ता हूँ हमारे MLA की जए हमारे MLA की जए हमारे MLA की जए हमारे MLA की हमारे MLA की बेटी, लोग कहते हैं कि बिन भी आई बेटी बाप की छाती पे बोज होती है, लगता है मेरे साथ भी यही होने वाला है, मेरा मतलब है कि तेरे मुकाबले का लड़का ढूड़ना बहुत मुश्किल है, मतलब सूरज को रोश्टी दिखाने के बराबर है, उमीद करता हूं कि तेरा हात मांगने, जल्दी कोई आ जाए, छे फुट से नीचे का गबरु जवान, नौट सो टॉल और अलसो नौट हैंसम, साथ एकर की खेती वाला खाता हो पराथा मेथी वाला, शादी करके तुझे ले जाए तो इस गाउं का उधार हो जाए, क्या बोले, मतलब उसका उ लड़का यहां पोचेगा तो शादी होगी नौट अगर अगर अड्रस नहीं मिला तो किसी से पूछ किया एगा, लेकिन जब पता पूछेगा, खुद का ही पता भूल जाएगा, ऐसा क्यों? चमेली का नाम है ही बदनाम, मजाल है जो कोई मेरी तारीफ कर दे, जैसा आया ह बैसा ही चला जाएगा, एक्सकी उस भॉस, काम यह, आगा, यहां पर, किसी का अड्रस ढूण रहा है, पता चल गया, तेरे थोबड़े पे छपाया है, बद रिनाथ का घर कीदर है, उस यड़े का अड्रस क्यों पूचिड़ हुचिर है, मैं उसकी बेटी से शादी करूँ वो क्यूँ गाउं की जान है कहीं भी सो सकती है किसी को सुला भी सकती है दो दिन पहले वो उल्टियां कर रही थी चार मेने पहले मत्का लगा था वो हॉस्पिटल से आई तो भाई साब आपके कलरफुल का राज क्या है रंगिला देखने के बाद से मैं अमीच जी का बहुत बड़ा फैन बन गया हूँ हाइट के उन उपड़िया की रहने वाले बंदे से हाइट के बार में पूछ रहा है तू अरे सरपंगी क्या हुआ अपको राजा इधर आईए इस महाशाय को जानते हूँ यह यह कोई खान है क्या बुला है यह बंद्रक यह बद्रिनात की भैंज जैसी बेटी से शादी करके अपने तबेली की शोभा बनाना चाते है किम क्यूं बिकाड रहे हो बात को समझो शादी करने को मना करोगे तो यह हां कहेगा अगर हां कहोगे तो मना करेगा इसे देख कर ही लगता है यह उल्टी खोपली है कर दो चुपो जाओ इस समस्या का हल मेरे पास है किसलिए फॉलो माई शूज दिल का भावर करे पुकार आई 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 बिना पट्री की रेल की तरह क्यों चला आ रहा है सावन के अंदे मैं तरी बेटी से शादी करूँगा वो भी तेरी नजरों के सामने पूल मती ही बाहर आओ तोड़े धीरेजवाला सबर रख पहले एक दूसरे को देख ले फिर पसंद ना पसंद नहीं मैंने उसके बारे में आन-लाइन पढ़ लिया है मेरी बीवी को बाहर बाहर ये नहीं हो सकता बद्रिनात इस गाउं का सरपंच होने के नाते मैं अपने गाउं की महालक्षमी का दान इस भिखारी को नहीं दे सकता अंतल जी लक्षमी गई तो यहां कंगाली आ जाएगी समझो और नहीं गई तो मुझ में कंगाली आ जाएगी अरू जाडू ससूर मू बन रख सर पंच तुझे दूँगा पंच बंटी बजे की घंटी मेरा जिगर कर तुपड़ा बाहरा मेरी पत्दी को मेरे पास भेज दो कमान मेरी लाइफ टाइम वाइफ पैस उसका नाम क्या है? चिकनी चमेली मेरी चिकनी चमेली तेरे लिए चिकना बन क्या आया हूँ तुमारी हो या मैं आजाओ कमान मैं डार्लिंग कमान मुझे तो बहुत शरफ आ रही है सब मिलके मुझे भगाना चाहते है इन काउवालो को तो मैं बाद में देख लूँगी पहले तेरी क्लास लेती हूँ सच में आप मेरे वो बनना चाहते हैं यह कोई बुली मैं सच में तुम्हारी अर्धांगी नहीं बनाऊगी मैं कसम खाता हूँ और वचन देता हूँ आज के बाद तू मेरी है और मैं तेरा हूँ चल हाथ पकड़ भाग जाते हैं से रुको एक सेकें यहां तो आप सब शादी के बात करेंगे यह नहीं तुम से अच्छे लग रहे हैं रहे बने शारम आ रहे है मुझे शारम आ रहे है छोड़ तो मुझे जानने तो मुझे क्यों रे चेरकोर्ट मुझसे शादी करेगा जान से मार दूँके तुझे बाग गया इदर उधर मज देखो हेई, कम आन हेई अंजली, मुझे डाउट है कि तेरा उस बंटी के साथ कुछ चक्कर चल रहा है उसके साथ, no way चक्कर वक्कर कुछ नहीं दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं दिल दे बैठे हैं अगर ऐसा है तो, तू अब तो कुछ जेल क्यो रही है तुझे इतना तंग करता है फिर भी भाईया को नहीं बताया बताया तो, भाईया उसे मतलब, तू उसे सच में प्यार करती है इसलिए भाईया को नहीं बताया है ना इस टॉपिक को यहीं पर खत्म कर दो. ए अंजली, यह तुम सही नहीं कर रही हो. क्या रहे, आजकाल उस बंटी के साथ खुले हा, आम गुल्छर्रे उड़ाती हो, बाहों में बाहों में डालगा. मेरी मर्जी, तेरे को क्या? मेरे को क्या? आरे, मैं होने वाला पती हूँ तुमारा. तुम? पती? वो भी मेरे? और नहीं तो क्या? नहीं तो वो बंटी है. सही बोला, बंटी. जिससे चुगली करना है, कर ले. मैं जीजाजी से कहूँगा, वो ख़बर लेंगे तेरी. एक बात बता, अंजली, यह लड़का तो बेवकूफ है, पर वो लड़की को ने जो सब कुछ मैचिंग पहनती है? वो, वो भी एक स्टूपिड है. आ, पर मैंने तो सुना उसका और बंटी का चकर चल रहा है, जान से मार दूँगी. मुझे क्यों? तुम्हे नहीं उसे मारूँगी, बंटी सिर्फ मेरा है, हमारे बीच आने वाली हर दीवार को गिरा दूँगी. आज पहली बार पलंग्टी? आज पहली बार बिना मैरेज का दुला होने का एसास हो रहा है, लाइफ सेट हो गई. इतना करम पानी, मॉर्निंग से सब कुछ कुल हो रहा है, फिर हॉट क्यूँ हूँ? फुल बॉडी गरम करता हूँ. काश मेरा किसी कटीली हसीना से लगन हुआ होता, तो आज वो अपने नरम नाजुक हाथों से मेरे अंग को मलती. चमेली, तु यहाँ कैसे? बेकार सवाल है, जहाँ जहाँ है, बहाँ यहाँ निकल जाती है. शरम नहीं आती, ऐसे अब ला निर्वस्त्र नर को टुकुर टुकुर देखते हुए. तो और किसे टुकुर टुकुर देखू हूँ हाँ? तुम तो उस दिन कुछ करना चाहते थे, ना? मतलब? मैंने कुछ गायब कर दिया है. कहा है वो? ना, मेरा टाव एका है, मेरा टाव. मैंने तो उसे छपा दिया. मैं, तुम्हारे आज चोड़ता हूँ, तुम्हारे पैर पढ़ता हूँ, मेरे इस्देद बख्ष दो, आई ना कपड़े पहन के ना हूँगा. पैर पकड़ने की क्या जरूरत है? मुझे सीधा गोदी में उठाओ और मेरे जोल ले चलो, वहाँ हम दोनों शादी कर लेंगे. अब क्या करना है? मेरे पास एक मज़ेदार आइडिया है. जली ही जीवन है, पानी बचा हो. क्यों ना हम दोनों साथ में रहाएं, काफी पानी बच जाएगा, और मज़ा भी बहुत आएगा. हटो! बात में, बात में! डार्लिंग! पैटमी को! साथ में आदे ना! बच गया! ये यहाँ क्यों आई? अब क्या हुआ? कुछ लेने आई हो? मेरे हीरो, कहाँ चले गए मुझे छोड़कर? सारे मर्द एचसे ही होते हैं, चाहे देन हो या रात हो, बातरूम हो या बैटरूम हो ने, की चीज़ चाहिए? ची, बताते होए भी शरम आती है. बाई मेरे राजा, फिर मलूंगी हाँ. तावल कहा है मेरा? घर में एक भी टावल क्यों नहीं मिल रहा? मेरा टावल? मेरा तावल? यह लंगूर! यहां किसले आई हो? क्या काम है तुम्हारा? बातरूम में, बैडरूम में, नो अबजेक्शन. पर उस बंदरिया की जगा मेरे साथ. नहीं तो मैं… क्या करोगी? दर्द होगा? जरा भी नहीं होगा. मेरे टॉर्चर से दर्द महसूस नहीं होगा. मज़ा आएगा. तुम एंजॉय करोगे. कोई इंसान टॉर्चर कैसे एंजॉय कर सकता है? कर सकता है. पर तुम मुझे ये बताओ, कि तुमने टॉर्विल की जगह दुपटा क्यूं पहना है? कलर अच्छा लगा, पहन लिया. तो ब्लू कलर अच्छा नहीं लगता? कलर अच्छा हो तो कुछ भी पहन लोगे. अगर तुमने उस बंदरिया से भूल कर भी शादी की न, चीन लोगी. क्या? तुम्हे? तो चलेगा. तुम मेरी बीवी हो जो जलन हो रही है? मैं ही तुम्हारी बीवी बनूँगी. क्या कहा? तुम्हे मुझसे शादी करनी? तुम कहो तो बिना शादी के बच्चे कर ले? ना ना आप बच्चे शादी के बाद ही अच्छे. मैंने कब कहा मैं तुमसे शादी करूँगा? जब कल रात मेरे सपने में आये थे. मैं कब आया? जब आंखों से नीन दुड़ाई थी. मैंने कब उड़ाई? जो भी चाहिए मुझसे मागना. और चाहिए तो बोल देना. याद रखना इश्क की तलाश में कहीं और भटके तो जिन्दा नहीं बचोगे. तुम सिर्फ मेरे हो. कहा हूँ? आ रहा हूँ, ना रहा हूँ. कोई आया था क्या? तो आपने उसे दूद नहीं लिया क्या? तो आपने उसे दूद नहीं लिया क्या? आज मुझे दूद नहीं पिना. ये फूलों की खुश्पु कहा से आरी भईया? पूल की खुश्बू नहीं, वहां अगर बत्ती जल रही है अगर बत्ती नहीं, सेंट है, अंजली आई थी अंजली यहां क्यों आईगी? मुझसे जूट मत बोलो, दाथ तोड़ दूगी, अंजली आई थी ना आई थी, तुम्हें केस किया? फुल्टू किया, मतलब मेरा मतलब नहीं किया भाया, मुझसे सब कुछ पता है मुझसे सब कुछ लगता है कि दोनों लड़किया तुम्हारे लड़ाई करें इसलिए तो मैं इतना टेंशन में हूँ अगर सच कहूं तो लाइफ में डबल मजा रहा है तो दोनों से शादी कर लो मतलब चार गुना मजा माया मरी नमन मरा मर मर गया उसका शरीर नाशा मरी नत्रिशना मरी सही बात है कल यही हाल होने वाला हमारा इतनी सारी तिकडम लगाई तब यह फैक्टरी खरीदी फिर नई मशीन के उपर 10 करोड खर्च किये फिर रोड बनाने के लिए आसपास की जमीन खरीट डाली इस तरफ की सड़क बनवादी उस तरफ की सड़क बनवादी सब बेकार अब बीच वाली जमीन को हत्यानी के बजाए यहां जूले पे बैटके दोहे गुन गुनाये जा रहे है ए वकीर मुझे ताना देगा सहलूँगा लेकिन दोहे के विशेय में कुछ कहा तो गला खोट दूँगा तेरा दोहे और कविताएं पढ़के जिन्दगी को समझना शुरू किया उनकी दी सीख को चरित्र में उतारा उनकी गहराई को जाना दुनिया को कटपुतली की तरह नचाया और दस साल से एमेले बना बैठाओं और देखना बहुत जल्द चीफ मिनिस्टर भी बन जाओं जीजाजी जीजाजी आपकी कविताच जब तक इस जूले पर बैठकर खतम होगी न वहां हमारे खांदान की इजजट मिट्टी में मिल चुकी होगी जीजाजी हमारी अंजली उस हीरो के साथ घूम रही है हीरो के साथ? जिर्फ घूमी नहीं रही वो लोग प्यार भी करने लगे हैं प्यार भी करने लगे? आखे मत फाड़ो वो दिन दूर नहीं जब वो दोनों ब्या भी कर लेंगे ब्या कर लेंगे? लाइफ में पहली बार अच्छी खबर लाया तू तीरा मुँ मिठा करना चाहिए यह क्या है जिजा जी? यह तो चीटिंग है मुझसे चादी कराने का वादा किया था अब आप बदल रहे हैं ऐसा नहीं है, कुछ सीख मुझसे पोलियो था तेरी बेहन को फिर भी उससे शादी की मैंने उसका पती बनने के लिए नहीं तेरे मिनिस्टर बाब का दामाद बनने के लिए उनकी पुजेशन का फायदा उठा कर चीफ मिनिस्टर का पद हासिल करना है बिना मतलब पुलिटेशन अपने मरे बाब की मैयत को कांधा तक नहीं देता और अपने मतलब के लिए देश को भी बेश देता है अंजली हम बंटी से मिलने जा रही हो हाँ जा रही हो सुना है उससे प्यार करती हो हाँ शादी करना चाहती हो याँ पर स्टैचू बन कर क्यों खड़ी हो मेरी बहना आओ तुम्हे डांस करो गाओं के हीरो मेरे होने वाले दामाद याँ बहुत किस्मत वाले हो हीरो तुम याँ के MLA खुद चल कर तुम्हारे पास आये है आज पिछले जनम में बहुत पुर्णे किये होंगे तुमने तेर तो भाग खुल गए इतने अमीर खांदान का दामाद बनने जा रहा है तु अमीर ही नहीं पावरफुल भी जानता है कौन है फ्यूचर सीम होने वाले मुख्यमंत्री ये जिद पकड़ के बैठी है कि तुम्हारे अलावा किसी और से शादी करेगी ही नहीं पता नहीं तुम मैं ऐसा क्या देखा जो प्यार में अंधी हो गई है इनके सामने मेरी क्या ओकत आप तो बहुत बड़ी हस्ती है यूर अ बिग मैन आज MLA, कल मंत्री, परसों, मुख्यमंत्री यूँ इस शादी के पिछे की प्लानिंग मुझे डारेक्ली बता दीजी दहेज में क्या चाहिए अरे उल्टी रीत क्यों शुरू कर रहा हो दहेज लड़की वाले देते मेरा सवाल तुम नहीं समझोगे लेकिन ये समझ चुके है बिना खुमाय फिराय जवाब दो मेरे पांच एकर जमीन चाहिए है ना ये खर और जमीन मेरे पापा की अमानत है जिसे कवर्मेंट ने पापा कोन की काबलियत के वज़ा से दी है उस जमीन का इतना सा इंज भी मैं किसी को नहीं दे सकता एक बार अगर और कोशिश की तो गार दूँगा तुम तो करोड़ पती हो क्या करोगे उस जमीन का ताज महल बनाओगे जमीन के लिए मेरी बहन की जुटी शादी करवा रहे थे और आज अपनी बहन का रिष्टा लेकर आए हो तेरी बहन से शादी में तब मज़ा आएगा जब एक रात गुजारूँगा क्या यह तेरे को चलेगा बंटी ए चला मत जुटा है तरह भाई जब से तुम्हें देखा है तुमसे प्यार करने लगा हूँ लेकिन तुम भी अपने भाई के साथ मिली हूई हो बंटी अब तक मैं समझती थी कि ये एक तरफा प्यार है पर अब मुझे पता चला तुमने एक बात कही एक रात गुजारने की एक नीच भाई की बहन होने से तो अच्छा है कि तुम्हारे साथ रहूं तुम्हारी होने वाली बीवी की सौतन बनकर ए हीरो जो जमीन कल तक तेरी थी वो आज मेरी होगी आज तक शराफत से मांगता ना लेकिन अब मैं उसे तुझसे छीन लोंगा मूर्ख समझकर तुझे अब तक नजर अंदास किया बच्चा समझकर माफ किया लेकिन तु लगातार मुझे जलील करता रहा लेकिन अब नहीं अब तक तु मेरे अंदर एक सियासवत्तान को देखता रहा लेकिन अब मेरे अंदर एक शैतान का रूप देखेगा तो आज से नया खेल शुरू होगा हीरो तैयार रहना तेरा सब कुछ छीन लोगा मैं आखों से आसू नहीं खून की धाराएं बहेंगी कलेजा चीर डालूगा मैं तेरा चलता हूं हीरो नमस्कार एए इस समादी को तोड़ दो सनो ज्यादा अत्ताव दिखाने की जरुदि नहीं है यह समादी जो बनी है इल्ली कवर्मेन ने которых नहीं है यह तुद्वारी जमीन है कवर्मेन ने खुद हमें यह जमीन दी है हमने गोरॉर्मेंट रिकॉर्ड चेक किये है कोई पिता के नाम नहीं है, तोड़ो रहे ओधे माँ खायर आए आए अुड़ो बांए ते फष्ड़ो एक अँगने वाफ एक जाने इद जचने बेसे लेज़सेंगे विम्न 1 घए एक एक आपके नो सिर्णुग मैं एक एक आ एक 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 एख़से की। इज इड़ँ हो तक पृश झाज किनल भी होग तो आर हैंऑा रभ корпảo कि शर कि एा ठा हुआ ही है है ॱई एभस पाल है! है! पारहर! है! भारह! है! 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 हुआण! कलाहर!!! अए!!! कुछ भी मत बलो अगर मेरे आतों मर जाता तो जमीन के पेपर्स पर उसके साइन कैसे लेते इसलिए मैंने कुछ नहीं बोला आपका अंदादा सही निकला और रियक्ट कर गया और जाल में फज गया सर अगर वो यहां आया तो उसे थर्ड डिग्री टॉर्चर से मार दूँ या पहले प्यार से पेपर्स पर साइन करवा हूँ यह तेरी आवकाद नहीं मर जाएगा पर साइन नहीं करेगा सर मुझे अंडरेस्टिमेट मत करो ठाने में पुलीस वाला पानी में मगरमत जैसा होता है अगर हाथी भी आ जाए उससे भी निगल लेता है निगल ले? क्यों रे? मुझे याद किया? क्यों बे? खुद को हीरो समिस्टा है? डिस्ट्रिक केमरों पर हाथ उठाया अब क्या होगा पता है? वहाँ पैर रखने वाले के पैर काड़ दूँगा फिर चाहिए वो कोई भी क्यों ना हो वो तेरी जमीन नहीं है वो तो सरकार से गलती हुई थी पता है ना तुझे? रहम खाके तेरे बाप को भीक में दे दी थी वो जमीन अब कलम उठा और पेपर पर लेख ये जमीन तेरी नहीं सरकार की है नहीं करता करवा के रहूंगा तेरा बाप भी नहीं करवा सकता हिम्मत है तो कोशिश करके देख हेई हीरा हीरा हेई खालो देड़ देना चल अंगुठा लगा अंगुठा लगा जोर समार इसको कौनसी चक्की काटा खता है बेब अंगुठा बन चुका है अंगुठे की सरुरा नहीं मैंने काटा ना इतनी आसानी से नहीं मानेगा नहीं मानेगा ये क्या हो गया यहां क्यों आई हो बंटी को छोड़ दो बंटी वो तो यह नहीं है तुमने उसे बुलवाया था ये मैं अच्छे से जानती हूं अच्छा ए शिंदे पाटेल जादव बंटी को देखा देखा किसी न भी बंटी को यहां नहीं देखा चुपचाप बंटी को छोड़ दो अच्छा नहीं छोड़ा तो सुन्रिया वो लोग क्या कह रे हैं पूरे गाऊं की लोगों ने तुम्हे घेर रखा है पबलीक से पंगाम मत ले तकुम्न नो सही का सही का सही का बिलकुल सही कब से यही तो कह रहा हूं पर मेरी सुनता ही नही है बड़ा स्टरिक ऑफिसर है बाप एक एवेले तक ही नहीं सुन रहा है इस्पेक्टर साब आप से विंती कर रहा हूं उसे छोड़ दीजिए उस मासूम बंटी को छोड़ दीजिए प्लीज जानता था तुम सरूर आओ की उसे बचाने की कोशिश करके बड़ी भूल करती तुमने अब और भी बड़ा कदम उठाना होगा जो तुमारी सोच से भी परे होगा आपके पास पॉलिटिकल पावर है पर उसके पास सच्चाई की ताकत है आप उसे चूब भी नहीं सकते मुझे चैलेंज मत करो अंदर का विलन जाग जाता है वेरी वीक्नेस है ये ठीक है कल सुबा नाओ बजे हीरो के घर जा ना देखना मैं क्या करता हूँ देखती रह जाओगी कर भला तो हो भला कर दो चलो गाड़ी पढ़ा तो दो इसे क्या हो रहा है मेरी दिवार क्यो तोड़ रहो इंस्पेक्टर यह क्याना अठक है बंडी देखो तुम्हारा जो यह घर है हाईवे के रास्ते में रहा है रूल के हिसाब से तोड़ड़ना होगा ये घर, हाईवे पर है, ये कब हुआ? नया हाईवे बनाने के इसे तीन नोटिस भेज चुके हैं कब भेजे, हमें तो कभी कोई नोटिस ने मिला हमारे पास इसके रिकॉर्ड्स हैं, चाहो तो चेक कर लो ये सरासान अन्या है, ऐसा नहीं हो सकता ये हंगामा किसली है, बात क्या है, कोई प्राब्लम है क्या? कोई प्राब्लम नहीं है सर, बंटी का घर हाईवे के भीच में है तो? रूल के हिसाब से गिराना होगा क्या आप अकवास कर रहे हैं? रूल के लिए किसे को बेघर कर दोगे? मजबूरी है सर, पिछले एक मेने में तीन बार नोटिस भीजे जा चुके हैं अब और कोई उप्शन नहीं है सिवा इसे तोड़ डालने के ये गौवर्मेंट का ओडर है, सब डिटेल्स रेकॉर्ड में है ये क्या सर्पंच जी? बात बिगणने के इतनी देर बात मुझे इंफर्म कर रहे हैं? एमेले साब, यहां रहने वाले लोगों की प्रॉब्लिम्स का खैल रखना आपकी जिम्मेदारी है कि नी? सर, इस बारे में तुम्झे पता ही नहीं था गाउं का सर्पंच होने के बावजूद, ना तो मैं हाईवे के बारे में जानता हूँ, ना ही घर को तोड़ने के बारे सर्पंच जी, आपका गाउं पर ध्यान नहीं है, गौवर्मेंट के रिकॉर्ड्स हैं, चाहो तो चेकर लो सुनिए एमारो साहब, बंटी के पिता स्वर्गिय माधवराव जी मेरे मित्र थे, मेरे आदर नहीं थे, लोगों के लिए पूझ नहीं थे, भगवान जैसे थे इसलिए इश्वर ने उन्हें बुला लिया आप यहां के एमारो हैं, हाथ चोड़ कर विंती करता हूँ, इसे कैसे रोक सकते हैं, मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ सॉरी सर, अब मैं इसके बारे में कुछ नहीं कर सकता अब इसे रोकेंगे तो सरकारी काम में बादर दानने के लिए आपको अरेस्ट करना होगा मुझे? हाँ, सॉरी सर, कानून सब के लिए बराबर है सॉरी हीरो, सॉरी अंजली, एमेले होने के नाते कानून के खिलाफ मैं बिलकुल नहीं चा सकता तुम्हारी तरह मैं भी मजबूर हूँ कभी कोई भी प्राब्लम खड़ी हो जाए निसंकोच मुझे याद करना अंजली तो है ही, मदद करते की वो नमस्कार, हीरो एमेले सहाब को अरेस्ट मत करना, तुम्हारी नोकरी जा सकते है झाल बापरे, आज का तापमान बहुत गरम है तुम लोगों को एक बात पता है हर पिता की इच्छा होती की बेटा उनके बनाएक घर में रहे दादा ने जो घर बनाया, उसमें पिता जी थे पिता जी के इस महल में मैं रहने आ गया जानती हो पिंकी, पिता जी के दर्शन यहाँ बैठे-बैठे कर सकते हैं, समझी ए चुपकर यार, लूजर की दरा बात मत कर इस MLA के बच्चे ने अपनी सारी हदे पार कर दिया है यह जगा रहने के लायक नहीं है मैं तो कहता हूं उस MLA को मार देते हैं ए तुम सब अपना मूँ बन करो हीरो सब जानता है MLA कोई इंसान नहीं है, एक राक्षस है अगर उससे उलजेंगे तो वो मार देगा ना बाबा न, उससे तो दूरी रहो हमेशा कहते रहते हो कि तुम मिल्टरी मादोरो के बैटे हो लेकिन तुम ऐसे कोई बात नहीं है आर्मी में तो तुम बड़ा शेर हुआ करते थे अभी तो तुम भीगी बिल्ली बन गए हो है, आखरी बार तुने खून कम देखा था, बता हास्पिटल में पेशन को खून की बोटल चड़ाते देखा होगा बॉडर पे खून की नदिया बैते हुए देखिए मैंने इसके भाई को दो मिनिट में ठिकाने लगा दूँ उस एमेले को खतम करने के लिए मेरे दो हाथी काफी है जिस दिन मेरे पंजे में वो फस गया, वही धस गया कुछ दिन और, एक बार बहन की शादी हो जाए फिर उस कुत्ते को में मौत के घाट उतर दूँगा उससे ऐसी मौत मारूँगा कि उससे अपने पैदा होने पे अफसोस होगा तब तक कोई उसके बारे में बात नहीं करें ए हीरो ए राजा अरे दोस्त, कैसा है तू? मज़े में हूँ, आज कल छुट्टी पर हूँ, सोचा के तुम से मिल लेते हैं यूद में दुश्मनों से घरने के बाद तुमने जिस बहादूरी से मेरी जान बचाई उसके लिए फिर से तुम्हें ठांक्स करें मेरे आज जोडता हूँ, ऐसी बड़ी बाते करके मुझे छोटा मत बना वह ऐसे शादी कब कर रहा है? शादी? मेरी ऐसी किसमत कहां कि यह असानी से मान जाए? लगता है बुढ़ी हो जाओं कि इंतजार करते करते क्या है जी? उसने मुझसे पुछा तुझसे ने, चलिकल, चाहे तो दे, यह लो बहन की शादी होने के बाद मैं कर लूँगा, तू तो कर ले ना माबाप है ना कोई भाई बहन अनात आश्वर में पला-बडा बड़े होकर आर्मी जायन कर ली साल में दो माईने चुट्टी में जाने के लिए कोई घर नहीं है और ना ही मेरे पास इतने पैसे है ऐसे में कौन मुझसे शादी करेगा? शादी करने के लिए प्यार की जरूरत है, पैसों की नहीं तुम ऐसा मान सकते हो, लेकिन लड़की का बाप कहा मानेगा? जोती, राजा मेरा दोस्त है, एक नेक इनसान है, उससे शादी करना चाहोगी, बताओ जोती अब मैं क्या कहूँ भाईया, जैसा आप ठीक समझे मेरी ही तुरहक, यह क्या पहना है, बचपन का फ्रॉक, कबड़ से अब क्यों नहीं सरकस की बंदरिया लग रही हो, मेरा दिल मोर्नी की तरह नाच रहा है, और तुम मुझे बंदरिया बोल रहे हो, मेरे दिल का इलाज करो ना, तुम्हारे दिल का इलाज यहां करूं, स्वीठाट, आयार थस्टी फिश, यू आर मिनरल वाटर, सास आइंग, आय बड़िंग, यू माइ पंक बनिंग, दोनों दूर तक उडिंग, तैन लाव बढ़ डांस है, अभी मूर ने है, जा, कल तक तो तुम विलाई थी थी, आज देसी कैसे बन गई, क्यूंकि तुम्हें विलाई थी कही पसंद ही नहीं, इसलिए मैं देसी गर्ल बनकर आ गई, यह क्या चीज अज़ें अजरी कोई का राध करें, भरोओकोई रेका Kingdom, डर्म, ओध क्रूपन के अष् WA और कर चैसे की मि Хैत, बन गया अफित है, स्टूपेड्ड फुलेश लगही है वाय आपम होगा direct धजर मेरी की शुचावव पंदा मेरे की LOOK मेरे सुना कर रहा है योगा कर रहाया क्या नछल्नले मैं फिल्टने क्यों जया है क्या है कपड़ तेरे फटेख्यूम zor कोई आक्सडेंटाटो नहीं गिए हो तो cuentaमा जाडियों के बीच फस गया था कोई जाडवार से नहीं फटाया जरा हमें तो सच बता दो दोनों को पसंद करते हो तो दोनों से शादी कर लो अरे जमाई बाबू किसी एक से शादी करने कया तो दूसरी मार डालेगी अकर दोनों से शादी करेगा ये नर तो बन जाएगा वानर अच्छा बंटी, कल मुझे निकलना होगा छुट्टी खतम हो चुके है भाईया, इनसे काहो ना कुछ दिन और रुख जाए इस बार सिर्फ कैजूल लीप पर आया हूँ राजकुमारी से शादी जो करनी थी, इसलिए सिक लिव देका एक महिना रुख गया अगर कल तक जॉइन नहीं किया तो मिल्टी मुझे यहां से ले जाएगी बैन के पती, अपना ख्याल रगए अरे कहा जा रहा है तुम पर थोड़ा गुसा भी आ रहा है क्यों, क्या हुआ शादी के बाद जोती ने तो मुझे बुलाई दिया है तुम जाओगे तो शायद हमें थोड़ा वक्त देगी पिताजी अगर सामने खड़े होते तो थपड मारते क्यों अरे देख ज़रा कैप कैसे पहनी है तुने अरे रुख जरा, क्या तो शाही कर लेगा अरे क्या प्रॉब्लम है तेरी रोमेंस का वक्त नहीं है जी जा जी बॉर्डर पे जा रहे है तुम एक नंबर की गजह हो यहां इसलिए नहीं लाई कि तुमारे साथ रोमेंस कर सको मैं इतनी लख्ती नहीं हूँ और यह बात मुझे पता है वो दोनों बात कर सके इसलिए तुम्हें आ लेकर आई तुम्हें एक फौजी की बेटी हो, एक फौजी की बेहन हो, एक फौजी की पत्नी भी हो फिर आखों में यह आसू क्यूं दो महिने बाद आनुवल लीव लोंगा, फिर पूरे दो महिने यही पर रुख जाओंगा सच करे हो वो मुझसे भी छोटी है, लेकिन मुझसे कहीं ज्यादा स्मार्ट निकली, चटमंगनी, पटबया और हनीमून भी निकलं में, अगर मेरे साथ हनीमून नहीं मनाया न, तो हत्या कर दूँगी आ गई वो, मिस में टकता है अगर उससे ज्यादा करीज जाने की कोशिश की न, तो तुझे मार डालूँगी, याद रखना हाई अंजली, तु तो नहीं जली क्यों रहे, उस देशी गल पे बहुत प्यार आ रहा था काट के रख दूँगी यहां कैसे आना हुआ वो जिस वज़े से आई है, उसी वज़े से मैं भी आई हूँ बस आगई, बस आगई समल कर जन अपना ख्याल रखना, हमारी फिक्र मत करना और वहां पहुंचते ही फोन कर देना ज़रूर, इसे तुम्हारा इंतजार रहेगा अरे आसू मत बहा, ऐसे कोई रोता है, तुम्हारा भाई है ना तुम्हारे पास, चला, खाना खाते हैं वानो तुम, चंद्ना वन्ना भांगने आयो हो क्या ये तो राजा की हुआ भाईया, भाईया, भाईया भाईया भीना बिना बताये पता निहीं कहां-कहां चले जाते हैं ना मिलता शरीर बार बार दुरलब है मनुष्य का जनम जब पत्ता तहनी से जड़ जाए हर कभी न जुड़ पाए लाख जतन करे हम आ जाया है उट पहाड के नीचे खैर मना ले बखवास मन कर राजा का है नीचे खड़े होकर गला मत भाड़ यह उपर आचाнова आगया season सानस क्यों फूल रही है ओ-स जान हलक में होगी न इह चुप चप यह बता कि मेरे बहर का पती का है यह बताता हो बताताओ बताता हो तेरे जीजा से मेरा कोई लेना देना नहीं वास्ता तुछ से तेरा जीजय आराम से लेटा है बिस्तर के उपर नहीं, जमीन से उपर हवा में देखना चाहेगा, वो देख देख कितने मज़े से, अगर ये वहां से गिर गया तो सीधा यहां से होते हुए निकल जाएगा पता ही ये मशीन क्या काम करती है? गन्ने का रस निकालती तेरा जीजा इसमें गया तो उसका रस नहीं रख ता निकलेगा शांती, शांती घुस्से को पीने किया तर टालो समझाता हूँ, जिस रसी से तेरा जीजा बंधा है उस पुलीस से होकर वहां से मीचे और मीचे उस आदमी तक पहुँचता है खुदाना खस ता उस रसी उस के हद से चूप चाहे पहुआना पहुआना नही है थियो है हो पहुआ को कुआरेजर। थाई दो पाँ हुए है ऑम अँड़ ऑफ है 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 शाबाज हीरो शाबाज थाबित कर दिया के तू हीरो है अपने जीजा की जान बचा ली जा उसे जीवन दान देता हूँ जा लेकिन एक बात तो भूली गए जब राजनीत में कदम रखा था तो अपने पिता को वचन दिया था कि कभी वचन निभाऊंगा नहीं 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 राजा आगे बैना सौरी बहुत तेर हो चुकी तेरे हीरो का चीजा इस दुनिया से निकल लिया है मज़े ले ले के मारा जा चेहरा देख ले उसका बट्टी होश में अपने भाई को बचाती हो तुम देख उसने क्या क्या मेरे दोस्त को बार दिया भाई है वो जो एक जमीन पाने के लिए मुझे बेचने को तयार हो गया मेरे लिए वो उसी दिन मर गया था दुनिया में अगर कोई मेरा है तो वो सिर्फ तुम हो तुम्हारे लिए जीना चाहती थी और मेरा वो सहारा भी चिन गया जानते हो मैंने तुम्हें क्यों रोका तुम्हारी बहन के लिए उसकी जिन्दगी के लिए अगर उसे ये सब पता चला तो वो सदमे से मर जाएगी मान लो वो बच भी गई लेकिन अगर तुम मारे गए तो या मेरे भाई को मार कर तुम जेल चले गए तो उम्हें भर तुम्हारी बहन को कौन समालेगा बनडिये गए राजा आठ्टर्णय को अनुक्त यहासका राजान। ला जोती को नहीं पता हूंगा उसे राजा कुछ को बोल राजा तुम्हें चोर के नहीं सकता राजा आप अए त्तिका देग, पर फड़र देगा वाईर परते दुपान मेर देखा वाईर मेर दोज़ सतिकत परते मैंने तुम्हारी जान बचाई थी आज मेरे अपने होकर में नहीन बचा पाया मुझे माफ कर देना राचा मुझे माफ कर देना मेंला करी थे अरे रुको ना अब क्या हो उसके साद मर्तकली भी आई है तुम उसे नियूज दे दो, मैं बाद में बाद कर लोगी. मेरी सौतन. कैसी हो, जोती? सब ठीक तो है. मैं तो बहुत अच्छी हूँ. तुम कैसी हो? मैं भी ठीक हूँ. तुमारे लिए कॉफी लेकर आई. जरूरत नहीं है. मैं भी निकलती हूँ. कुछ काम है, उसका खयाल रखना है. अरे भाईया, भाईया, कहा हो तुम? यहां हूँ. इतनी देर से चुप क्यों हो? बस ऐसे ही. मुझे तुमारे जीजु को कॉल करना है. कुछ बोल क्यों नहीं रहे? उसकी पोस्टिंग कहीं दूर, बॉर्डर पे हुई है. तो क्या हम उन्हें चिठी लिख सकते? हलो, प्यारे जीजाजी. आदर ने लिखने की ज़रूरत नहीं? क्योंकि वो तुम्हारा दोस्त है. लेकिन जीजाजी की रिस्पेक्ट ज़रूर देना. लिखो, आयुश्मान भव, मैं जानती हूँ तुम लिखने रहे हो. पापा नहीं है, इसलिए सब कुछ तुम्हें करना है. मेरी शादी में कन्यादान भी तो तुम्हीं ने किया. इसलिए आशिरवाद देने का पूरा हक है तुम्हें. तो लिखो, जीजाजी मेरी बहन बहुत खुश है, लेकिन आपके बिना उसका मन बिल्कुल भी नहीं लग रहा. दिन रात याद करती है, और ऐसे नाजुक समय में आपको उसके साथ होना चाहिए. आपका धन्यवाद कि आपने मुझे मामा बनाया. बहुत जल्द एक नन्हा महमान आने वाला है. यह क्या भाईया, रो क्यों रहे हो? बस ऐसे ही, पिताजी की यादा गई. तुम चिंता मत करो, उनका पुनर जन में चाहो तो अपने भाणजी को प्यार से पापा बुला ले ना, ठीक है? मेरे दोस्त राजा, यह खत मेरे बहन ने तुम तक पहुँचाने को कहा है. मामा बनाने के लिए थैंक्स, यह बहुत बड़ी खुश खबरी है. लो, पढ़ लो इसे. हो हीरो, जाने कब तेरी बीवी बनूँगी. लेकिन मेरा हाल तो देखो, अडवांस में ही अपनी ननन्द की गुलाम बन चुकी हूँ. सारा काम कर रही हूँ. तुम्हारे जीजा के लिए घर को मिठाई की दुकान बना ली है. जलेबी, लड्डू, रजगुले, सब बनाते-बनाते मेरी हालत पतली हो गई है. वो बात नहीं है, चमेली. देखो, बचपन से ही वो बिचारे अनात आश्रमें पले बढ़े हैं. जिन्दगी में पहली बार कोई उनके लोटने का इंतजार कर रहा है. क्यों सही कहा न, भया? सही कहा. भया, मेरी मदद करोगे थोड़ी. इतनी मोटी जीज निचोड़नी पारी. अहो, यह सरासर नाइसाबी है. अपने पती के सारे काम मेरे पती से क्यों करवारी हो? कुछ ज्यादा इस जुल्म नहीं कर रही तुम. जीन्स धोना जरूरी है क्या? उनको आने में अभी टाइम है. जल्दी आने वाले हैं. कप्रे दोकर प्रस पे तो करने हैं. तुम्हारे पती पडोस में नहीं है, बॉर्डर पर है. इतनी जल्दी कैसे आएंगे? भाईया ने उन्ही चिठी लिग दी है. जैसे ही वो पढ़ेंगे ना. देखना, दौडते वे यहां आ जाएंगे. मेरा दिल यही कहता है. तुम्हारा दिल जरूरत से ज्याद अगेता अरे, तीरी बहन अब तक जिन्दा है? अरे, ऐसे गूर क्या मत दे? मुझे डर लगता है. अभी तक सुहागन के कबड़ बहन है? अंधी बहन को सच नहीं बताया. कि अब वो विध्वा हो गई है. पती मर चुका है उसका. अरे, बता दिया होगा. नहीं बताया होगा. अब तक मर जाती बैचारी. सही कहा ना? नहीं बताया तो हम बता देते हैं. पक्का नहीं मरेगी. पक्का मर जाएगी. नहीं मरेगी. मरेगी. नहीं मरेगी. यकीनन. शर्ट लगी? कितने की? अजार की. ओके. मैं जाके बता क्य आए शांती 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 रक्त अब नहीं लड़ सकता हीरो साले साब आजी जा शर्त कैंसल करते हैं और चलते हैं यहां से चला आइट ए हीरो खेल खतम नहीं हुआ और चलेगा धाया यहीं हो या कहीं चले गए यहां हूँ यह लो मेरे हाथ पर महंदी लगाओगे अभी मूड नहीं है बाद में लगा दूँगा आज मैंने मंगल गौरी की पूजा रखी है महंदी खुद के लिए नहीं लगाई जाती बलकि पती की लंबी उम्र के लिए लगाते हैं यह की बाते हैं तुम नहीं संझोगे महंदी लगाने के लिए यह नाडी मिला था क्या मुझसे नहीं कह सकती थी शादी के दिन भाईया नहीं मेरे हाथो पर महंदी लगाई थी मेरे पती को इनका डिजाइन बहुत पसंद आया काई दिनों तक तारीफ करते रहे भाईया इस व क्या जो यहां पड़ी रहती हो निकल यहां से निकल अक्षय पुण्य लोग बलावाप्यत्तम ब्रह्म लोग निवास प्रशित्यत्तम स्राथ्टकल्मन करिश्यन मेरे दोस्त यह मिठाई यह नमकीन यह सब कुछ तुम्हारे लिए बनाया सब कुछ मेरे दोस्त मेरे जीजा उम्र भर तुम्हारी सेवा करना चाहता था यार मैं पर आज हम आखरी बार मिल रहे हैं इसे स्विकार करो तुम कवाइ? यह नहीं होसकता, यह कैसे हो गये? क्यों आइ यहाँ पर? क्यों आई हाँ यह सच नहीं होसकता? जोति को कुछ इता ही? याकीन है यहाँ, हीरो, यह सब कैसे हो गये? तुम कुछ बोल लेगे? इसे मार दिया उसक्टेने तुम्हारे विल अ ऐसे घ क्याए हुआ झाल झाल कि मेरी गुष्य से डर लगता है अगर सच बताथी तुम अपना होश खो देते अगर तुम्हें कुछ हो जाता तु जोती का ख्याल कौन रखता हो यह सी वास्ते तुम्हे ने बताया बहुत बड़ी गल्ती वो गये मुझसे बहुत बड़ी गल्ती हो गये है कि कर मैं तुम्हें उस दिन बता देती तो अब तक तब कुम वस्राक्षस को मार डालते हैं और चीजाजी झाज जिन दा हो देखा उन्होंने मेरे पती को बिवार दिया और कुछ दिर माद मुझे भीवार देगी मैं सब मतो मैं मरने के बात पत्ता लोगे क्या मुझे इतना कज़र कैसे समझा मैं एक फॉजी की बेटी हूँ, एक फॉजी की मैन और फॉजी की पत्ती हूँ मैं ऐसे नहीं मरूगी, मेरी कोक में एक फॉजी पल रहा है यह हमारे पापा का पुनर्जन में मैं अपनी आउलाद को फॉजी की तरह पालूगी अपने भाई जैसा नगर बनाऊगी मैं उसे बहादर सिपाही बनाऊगी तुर जा कुछ जी कर दिकाऊगी जबता का मारे परिवार को बाने वाला वह वहाद संदा है मैं अपने पती का शाथ नहीं होने दोगी भाईया मेरी बेहाँ बंटी, बंटी, एक बुरी खबर है एमेले अपने आदमियों के साथ तुमारे घर पर गए है तुमारे पापा की समाधी को तोड रहे है मैंने उने रोकने की बहुत कोशिश की उसके आदमियों ने मुझे मार-मार के भगा दिया वहाँ से अब तो शाहिद उसे तोड़ भी दिया होगा मैं रेली सॉरी बंटी मैं समाधी को नहीं पच्चा पाया है मैं वहाँ पर अकेला था मेरे साथ कोई भी नहीं था वरना मैं कुछ कर पाता लेकिन मैं कुछ नहीं कर सका आप रेली सॉरी बंटी मेरे आखों के सामने उन्होंने सवादी को तोड़ दिया इरो आगया जी जी इरो आगया यहा व मेरे पाड़ज आब हिर खोड़ कर सकते हूं आगया आगया पाह हुआ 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 ह। कर दो कर दो अपर पाय! एक बात समझ में नहीं आई, एसाई को मार के हम सब को वहां से जाने दिया, आखिर इसके पीछे वजय क्या हो सकती है, जीजू, मुझे डर लग रहा है, जीजू, आज नहीं तो कलामे में मारेगा, जीजू, हीरो आगया नहींद, जीजू, एसाई मारेगा ड सानला छर्फ Ф簡 यहां य्रीज सीजू, जाओ प्याँ गएवाull though了, एसाई वग एस, एप, एक वणनला है Spotting Show, का मारेवार, एसाई प्यू एस. हुआ हुए! हुआ हुआ!!! हुआ हुआ!! हुआ!! हुआ! है! है? है! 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 हुआ! ... ... ... ... झाँ! हेलो, पापा, क्या हुआ बेटा, रो क्यों रहे हो, पापा, वो फोजी मादवराओ का बेटा है ना, उसने कलेक्टर में इस्पेक्टर को मार दिया है, और अब जीजु और मेरी जान के पीछे पड़ा है, पून दो उनको, जीजु, पापा, अलो, दमाज जी, उस बंटी को नकली केस में फसा कर असले अनकाउंटर में उड़ा दो, अपनी फैक्टरी का प्रॉब्लम क्लियर हो जाएगा, समझ गया है, लेकिन यह अभी नहीं बाद में करना, फिलाल तुम सब कुछ छोड़ के हैधराबाद पहुँचो, वहाँ कोई का भारत के समविधान के प्रती, समविधान में दिये गए अधिकारों के प्रती, समप्रभूता और अखंडता बनाए रखूँगा, अपने राज्य के मंत्री के रूप में, अपने सभी करतव्यों का, शद्धा पूर्वक, अपने शुद अंतह करन से, निर्वाह करूँगा, बिना किसी पक्षपात के, अनुराग और द्वेश के बिना, समविधान, और विधी के अनुसार, अलो, हीरो, कैसे हो, अब मैं मेले नहीं, मिनिस्टर बनने वाला हूँ, शपत ग्रहन करने आया हूँ, कार्यपूर्ण होते ही, वहाँ लोटाओंगा, कुछ गंटे और सबर कर लो, प्लीज, हीरो, यह कोई तालाबंध फैक्टरी नहीं है, जो दीवार फलांकर अंदर आ जाओगे, यहाँ सिर्फ बड़े बड़े लोग ही आ सकते, तो और भिकारियों को आना मना हो, आपकी बारी आपकी, ताली बदा, ताली बदा, ताली बदा, मैं सच्चिदानंद चक्रवर्ती, इश्वर की शपत लेता हूँ, कि भारत के गणराज्य के प्रती, सच्ची श्रधा, और निष्ठा रखूंगा, स्थापित भारत के सार्व भामिक अधिकारों के प्रती, बवाए, उर निहांगा, स्च्ची श्रधा कार भामिक अधिकर भामिक वार मेना स्थाइकश का ख現在 प्रते, आज़ खोस्ची श्रेण सतनी बism अधिकारों के बारत के मेस स्क्रावर्त के सLANब के अधिव asatar a Key grip से अभंगा, स्व. पापा सर दूर है ना मेरे पास बताना मेरे शरीप में बॉम लगा हुआ है रिमोट इसके हाथ में अगर बटन दबाया तो हम सब के चीछड़े उड़ जाएंगे मैं इस देश का सिपाई हूँ मिलिटरी माद हुराव का बेटा वो सिर्फ इस देश के लिए जीए वो हाट अडेक से मर गए सबको ऐसा लगता है लेकिन उन्हें मार दिया गया मैं शेश राव हूँ एगरिकल्चर मिनिस्टर शपत लेने वाले इस एमेले का नाम है सचिदा नंद मेरा दमाद है बंटी की पिता को इसी ने मारा है उसके जीजा को भी इसी ने मारा है उसकी बहन का जीवन भी तबाह कर दिया उसकी जमीन झीनने के भी कोशिश की इसने जिस्टम इन्हीं के कंट्रोल में था पावर का डर दिखा के सारे केसेश क्लोज करवा दिये मेले में हम आम जनता हैं हमारे सपने छोटे होते हैं हम आपको वोट देते हैं ताकि हम अपने देश को फलता फुलता देख सकें लेकिन आप करवशन का पहार खड़ा कर देते हैं आपकी बिल्डिंग हमारी जोपडियों पर बनती हैं मैटरनिटी हॉस्पिटल से लेकर स्कूल कॉलेज की फीज हम घरबार बेच कर करदा लेकर चुकाते हैं पढाई को धंदा बना कर रख दिया इन पापियों ने हॉस्पिटल से लेके आदालत तक गरिबों के लिए कोई जगे नहीं बची सत्ता के नशे में चूर इन पापियों को नर्थ तक पहुचाने की जिम्मेदारी हर एक हिंदूस्तानी को उठानी पड़ेगी तब ही आने वाली पीडी रहात की सास ले पाईगी बड़ी बड़ी कुर्सियों पर बैटने वाले करप पॉलिडेशियंस की संख्या कितनी होगी तास हजार, बीस हजार, तीस हजार पर हम जैसे सिपाईयों की तादात लाखों में हैं कल को हर सैनिक अपनी बंदू का रुख बाहर के दुश्मनों के बजाए देश में छुपे दुश्मनों की तरफ मोरते तो मैं तावा करता हूँ देश को खोकला करने वाले इंदीमकों का सफाया तो मिरिट में हो जाएगा हमारे देश के सौ करोर जंता के क्रोथ का ज्वाला मुखी जिस दिन फट जाएगा भूचा ला जाएगा एक हिंदूस्तानी जिस दिन ठान लेता है मसल कर रख देता है कौन हो आप? राउडिस? गुंडे? पाउफुल लीडर्स? एए! देश के तुश्मनों को मारने के लिए मुझे ट्रेनिंग मिली है एक सेकेड लगेगा इमांदार नेताओं के बीच ऐसे करप्ट नेता का होना दीमाग से कम नहीं जो हमारे सिस्टम को खोकला कर देते है रुक जाओ! तुम ऐसा नहीं कर सकते तुम्हारा गुस्सा जायज है ये एक भयानक राक्षस है इससे मुझे इंकार नहीं है एक नेता के ब्रष्ट होने से सारे नेताओ पर ब्रष्टाचार का इल्दाम नहीं लगाया जा सकता तुम्हारे पापा की तरह बहुत से ऐसे लोग है जो राजनीती में लोगों की सेवा करने आये है लेकिन इस जैसे पाखंडी लोग राजनीती का साहरा लेकर गुंडागर्दी करते है लोगों को डरा कर धमका कर अपनी राजनीती की धोस गरीवों पर जमाते है तेश की आजादी को इतने साल हो गए पर कोई तरकी नहीं हुई तो भाईया एक पार्टी प्रेज़ेंट होने के नाते मैं तुम्हारा साथ नहीं दूँगी लेकिन हाँ, एक औरत होने के नाते, एक इंसान होने के नाते, एक भारतिय नागरिक होने के नाते मैं तुम्हारा साथ दूंगी पर मैं तुम्हें इसे मारने के लिए नहीं कहूंगी लेकिन ऐसे नीच पापी को मारना, हत्या नहीं कहलाएगी सजा कहलाएगी मेरा समर्थन यही है कि इसे कानून के हवाले करो मैं इसका समर्थन करता हूँ मैं इसका समर्थन करता हूँ मैं भी इसका समर्थन करता हूँ हम भी इसका समर्थन करते हैं हम भी इसका समर्थन करते हैं हम भी इसका समर्थन करते हैं एए हीरो हीरो, मुझे जिन्दा क्यों छोड़ दिया मार दे मुझे मार चुका हूँ, सिर्फ तुझे नहीं तुम जैसे और पापियों का बिना खुन बहाए मार चुका हूँ सिर्फ मेरे जैसा वर्दी वाला नहीं हिंदुस्तान का एक आम इंसान भी अगर तुम जैसों के खिलाफ आवाज उठाए तो यहीं दफन हो जाओगे आज के बाद जब भी तुम जैसा एक भरष्ट निता पैदा होगा मुझे से इंकलाब लाने वाले सो सिपाही इस देश में पैदा होंगे हिंदुस्तान इस बात की कवाई देगा के तुम जैसे कितने भी भ्रष्ट निता क्यों ना हो इस वर्दी के आगे नहीं टिक पाएंगे तेरा खेल खत्म अरे अरे क्या कर रहा है अरे क्या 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 है हीरो अरे क्या क्या है झाल झाल